आप लोगों ने लास्ट टाइम देखा था कि स्टेप साइज किस तरह सेट करते हैं दो अनईक्वल वेक्टर को, अगर इक्वल लेंथ बनाना है तो अब स्टेप साइज क्या रखें इसका बताएं। मेरे ख्याल सबके सामने वाइट बोर्ड विजिबल है, वाइट बोर्ड आ रहा है आप लोगों के सामने?
Yes.
Yes sir.
अब मुझे बताएं कि इसमें स्टेप साइज क्या रखें। हमने जो हमारा आई वेक्टर है इसको जे के इक्वल करना है।
सर वही करेंगे जो किया था।
Range divide by length of x minus 1.
Range किसकी रेंज?
सर एक्स की रेंज को
वाई की रेंज को
वाई की रेंज को एक्स की रेंज को?
नहीं, सॉरी, एक्स की रेंज को एक्स से करवाएंगे, वाई से करवाएंगे।
एक्स की रेंज
डिवाइड कर देंगे,
एक्स की रेंज को, ठीक है,
वाई की लेंथ से डिवाइड कराएंगे माइनस में
जी। तो क्या लिखे हम यहाँ पर? यहाँ पे x2 इसकी लिमिट है। अच्छा, फिलहाल क्योंकि नेगेटिव में आएगा तो यहाँ पे डिक्रीमेंट का होगा साइन, नेगेटिव साइन होगा क्योंकि हमने स्टेप साइज रिड्यूस करना है। x2 क्योंकि बड़ा x1 से, ये रेंज बता देगा।
Minus yes
Length of what?
Y Y
Length of j, y तो ये हम कह रहे हैं, इसका एक्चुअल नेम जे है, ठीक है।
हाँ सही जे
तो length of j minus 1, इसको आप होल ब्रैकेट में कर लें और x2।
minus 1
Clear है? इतनी बात समझ में आ रही है? तो अगर हम इसको अब अप्लाई करके देखें तो प्रोग्राम में चल जाएगा। अब जैसे ये प्रोग्राम है newton raphson का, ठीक है, ये तमाम चीज़ें हुई हुई हैं, इसमें कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ बैनर प्रिंट हुआ हुआ है, इसमें कुछ डरने वाली बात नहीं है। वाइल कंडीशन लगा दी कि अगर एरर टॉलरेंस से ग्रेटर हो तो ये काम आपके पास करता रहे। एरर यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं हम b minus ए में, newton raphson है, b generate हो रहा है। यहाँ पे x1 और x2 नहीं है, यहाँ पर a और b के नाम से हमने किया, ठीक है। एक इनिशियल गैस है a और उससे हम b generate करवा रहे हैं यहाँ पर, मतलब पहला आइटरेशन यहाँ पे आउटसाइड the loop calculate हो चुका है, ठीक है। अब मैंने यही काम रिपीटेडली करवाना है तो फिर मैंने इसको लूप में इनसाइड this loop define कर दिया। जो पहले आपके पास टेबल होगा, ये जो टेबल होगा कमांड विंडो में, ये जो पहला आइटरेशन है ये आउटसाइड the loop define हुआ हुआ है, ठीक है।
ये सही
इसी काम को फिर रिपीटेडली करना तो वो वाइल लूप के अंदर हो रहा है ये सारा, ठीक है। तो एक ये आपके पास ए है, ये आपके पास बी है, सही है।
सही है। हम्म।
अच्छा, ए और बी पहले एक दफ़ा आ चुके हैं लूप के अंदर, जब आएगा तो सबसे पहले आपने सीरियल नंबर के लिए n is equals to n plus 1 करना है। ये सीरियल नंबर आपका, ठीक है, ये आपने इंक्रीज करना है। तो सबसे पहले आपने ये कर दिया n is equals to n plus 1। फिर आपने कंप्यूट कराया कि if n is equal to 51, मतलब आपने इतने आइट्रेशन कर लिए, 50 आइट्रेशन आप जा चुके हैं, और उसके बाद भी अगर आपको रूट नहीं मिला, इसका मतलब रूट एग्जिस्ट नहीं करता, डाइवर्जेंस हो रही है, ठीक है। ये आपने एक कंडीशन लगा दिया।
सही।
फिर आपने क्या किया, अब क्योंकि एक स्टेप हो चुका है, ये वाला आइट्रेशन हो चुका है आउटसाइड the loop, इसके बाद क्या होता है, जो आपका ए होता है वो लॉस हो जाता है इनिशियल गैस, और जो बी होता है वही आपका न्यू ए बन जाता है, और इस न्यू ए को कैलकुलेट करते हुए, यूज़ करते हुए आप नया बी निकालते हैं जो कि ये रिसीव होगा, ठीक है।
बन जाता है।
तो आपने यही किया, आपका जो ए था वो लॉस हो गया, बी को आपने ए बना दिया और नया बी कैलकुलेट कर लिया। अब अभी वाला जो बी कैलकुलेट हुआ है और इसको पिछले वाले बी से, मतलब ए से आपने डिफरेंस ले लिया, एब्सोल्यूट मालूम कर लिया, वो आपका एरर होगा, ठीक है। अब आप मुझे बताएं कि ये काम जो हमने करना है अभी प्लॉटिंग का, वो इसी आइट्रेशन में करना है, ऐसा ही है या नहीं?
Yes sir.
Yes sir.
ऐसा ही है ना या नहीं?
सर लूप में ही करना होगा।
लूप में करना होगा। तो लूप में पहले आइट्रेशन का काम कहाँ पे होगा?
सर उसे कहीं सेव करवा दें।
ये जो आपके पास काम हुआ हुआ है, ये जो ए और बी है, ये भी जनरेट हुआ हुआ है, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
ये वाला काम कहाँ पे होगा?
सर स्टार्ट में होगा बिल्कुल,
लूप के स्टार्ट में होगा।
सर
जी।
तो हम यहाँ पे कर देते हैं क्योंकि अभी मेरा ए मॉडिफाई नहीं हुआ है। तो क्या लिखना है?
सही।
अगेन हमने लाइन फॉर लाइन L1 करना है। L1 यहाँ पे लिख दिया, लाइन 1 लिख दें आप। क्या लिखें लाइन L1 के लिए? जी क्या लिखें?
Q equals to 0,
0 आ गया,
0 to 0.01 minus 0.01 plus 0.01
और ये कहाँ तक था?
Fx1।
Fx1। अब fx1 यहाँ पर क्या चीज़ है?
F of A।
F of A, ऐसे ही है ये चीज़
जी।
क्यों क्या है हुआ फिर?
P
X1
A multiply by once क्या होगा?
सर नीचे P आएगा,
into 1 comma length of x, length of Q।
आएगा
सही है
जी।
लाइन 2 जी बताएं क्या लिखें। अब हमने स्टार्टिंग से शुरू करना है तो नेगेटिव में आएंगे, f of x,
F of x,
F of A
f of a,
f of a
Colon.
decrement होगा, स्टेप साइज छोटा हो रहा है,
Yes sir.
minus 0.0
minus 01
negative का स्टेप साइज आएगा
minus 0.01
0.1
0.01, और क्या होगा, कहाँ तक जाना है इसमें,
0 0 तक जाना है।
0 तक।
0 तक जाना है। ये कौन सा वाला वेक्टर है, ये वाई एक्सिस वाला वेक्टर है या कौन सा वेक्टर है,
सर ये
वाला।
ये वाई वाला वेक्टर है ना, तो 0 तक जाएगा,
यस सर, वाई वाला।
Yes sir.
0 तक जाएगा। इसमें हम x2 नहीं लिखेंगे। स्टार्ट कहाँ से हो रहा है ये, ए से,
A से और
बी तक,
और कहाँ पर जाएगा ये,
बी तक,
बी तक जाएगा। स्टेप साइज क्या लिखें,
अब इसका step size
A minus B
सबसे पहले नेगेटिव में आएगा,
sir B minus A,
B minus B minus
minus
फिर आपके पास रेंज आ जाएगा
B minus
yes
B minus A
B minus A,
minus A
divided by length of J minus J minus 1.
length of
J minus.
length of j minus 1.
length of j minus 1,
Ji sir.
ऐसा ही है,
Yes sir.
जी।
ये गलत है, सही है। अब क्या करें, प्लॉट कर दें,
जी।
सर कलर दे दें आप, कलरिंग जो कर देते हैं।
सर वो लाइन के कलर का बोल रही है।
तो ये प्लॉट करना है हमने x और y। अब लाइन 1 को plot करते हुए x क्या है y क्या है,
Yes sir.
Q और P।
किस तरह लिखूं, q comma p या p comma q?
P comma Q
P comma q, क्योंकि ये आपके पास x axis को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये कांस्टेंट वैल्यू है x की लाइन 1 पे, ठीक है।
X A. Ji
तो ये आपके पास p होगा और कॉमा होल्ड ऑन। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे i comma j, again hold on, grid on भी लगा दें, रन करके देखें।
ji Okay sir.
Ji.
And क्या आखिर में आपने पॉज लगा दिया, अनटिल अनलेस कि मैं हर आइट्रेशन पे अपना की एक की इंटरप्ट ना दे दूं, तब तक ये उसी आइट्रेशन में पॉज रहे।
Vector must be same length. क्या कह रहे हैं ये? अगेन I और जे, आई और जे की हम, ठीक है, अगर हम आई और जे को देखें यहाँ पर, आई क्या है यहाँ पर?
वेक्टर सेम लेंथ के नहीं है।
Length of I 0, length of J कितनी ज़्यादा लेंथ।
हम्म।
क्या हो रहा है ऐसा कि आई को कंप्यूट ही नहीं कर रहा, आई मेरा कंप्यूट नहीं हो रहा, ऐसी क्या वजह है?
सर बी हमारे पास है ही नहीं शायद।
सर ये स्टेप में तो मसला नहीं है।
बी हमारे पास है नहीं,
सर आपने बी को कंप्यूट किया है पहले?
बी तो कंप्यूट किया हुआ है, ये रहा बी। क्या एरर आ रहा है
सर ये शायद जो आपने स्टेप साइज लिखी है उसका ही मसला होगा। इसको किसी अलग वेरिएबल में स्टोर कर दें।
इस पूरे को? ये भी करके देख लेते हैं,
सर इसको जे के बाद ले आए ना,
जे के बाद ले आए,
ये चीज़ शायद जी में होगी।
सही है। लेकिन अगर हम इसको यहाँ पे लिखें तो स्टेप साइज क्या बन रहा है इसका, ये देखिएगा क्या है ये,
-5 point exponent -4।
सही है, मतलब
फुल आ रहा है।
कम है काफ़ी।
माइनस कम तो है लेकिन माइनस साइन आप देखें
सर तो माइनस मल्टीप्लाई भी तो करा रहे हैं।
तो वो प्लस हो जा रहा है, इसलिए नहीं चल रही है। माइनस यहाँ का और माइनस इसका, वो प्लस बन रहा है।
यस। हम्म।
और क्योंकि आपने 10 से 5 तक जाना है, ऐसे ही है ना, 10 से मतलब कोई भी
हम्म।
यस सर,
वो कम हो रहा है।
आपका इनिशियल वैल्यू 10 था, अब जो नया बी कैलकुलेटर है वो उससे 10 से कम है, तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, वो किस स्टेप साइज से जाएगा, वो जा ही नहीं सकता।
हम्म। प्लस हो जाएगा, वो बढ़ रहा है।
सही है।
Yes sir.
ठीक है, हमने गलती कहाँ पे
जी,
क्या माइनस नहीं आएगा?
की,
माइनस नहीं आएगा।
हमने गलती कहाँ पे की? माइनस आएगा क्योंकि आप 10 से नीचे आ रहे हैं,
Sir A माइनस भी करना पड़ेगा।
A minus B होगा।
ए माइनस बी करना पड़ेगा। ठीक है, या तो एक आप अपनी ज़िंदगी इस तरह आसान कर लें,
Absolute, yes sir.
आपको सिर्फ डिफरेंस रेंज चाहिए ना, साइन से तो मतलब ही नहीं है, आपको सिर्फ रेंज चाहिए।
हम्म। Yes sir.
तो हमारी गलती वेरिएबल 1 की वजह से नहीं थी, हमारी गलती अपने साइन की वजह से थी, तभी वो बिल्कुल लेंथ ऑफ आई में 0 आ रहा था, वो कंप्यूट ही नहीं कर रहा था।
हम्म। सही है। सही। Yes sir.
लाइन आ गई है, नज़र आ रही है, काफ़ी बारीक बनी हुई है।
Yes sir.
एक स्ट्रेट
जी
Yes.
हुआ यहाँ से, वो इस तरफ गया, ठीक है। कहाँ पे जा रहा है ये? ये आपके पास 5 और 5.5 के इन बिटवीन कहीं पर है। तो अगर आप अपना बी देखें, वो यहाँ पे ये चीज़ बन रही है 5.25।
Yes sir. Yes sir. 5.25. Yes sir.
अब इस स्टेप के लिए वो नेक्स्ट आइटरेशन में कंप्यूट करेगा, ठीक है, क्योंकि हमने स्टार्ट में कंप्यूट करवाया प्लॉट, उसके बाद हम नया मालूम कर रहे हैं।
Yes sir.
अब जो नया मालूम हो रहा है वो अगले स्टेप में होगा।
सही। के अंदर।
तो अभी ये मेरे स्पेस या किसी भी की इंटरप्ट का इंतज़ार कर रहा है, तो अभी मैं इसको कोई भी स्पेस एंटर कर देता हूँ, नया जनरेट हुआ। अब प्लॉट पे जाता हूँ मैं, हो गई चेंज,
Yes sir.
ठीक है, नया चीज़ आ गई, नई वैल्यू आ गई। अब जाते हैं एक और इंटरप्ट देते हैं इसको, नई वैल्यू जनरेट हो गई, एक आइटरेशन चला, पिछले आइटरेशन की प्लॉट आ गई, आ गई है।
सही है sir. Yes sir.
एक और आइटरेशन चला, यहाँ पर एक और वैल्यू आ गई, काफ़ी छोटी है, हम इसको
Yes sir, minor है।
बड़ा करके देख सकते हैं, ये वाली वैल्यू है,
हम्म,
सही है।
सही।
वो आपको बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा, मैंने अगर इसे यूँ करूँ तो ये नज़र आएगा, ये बहुत ही छोटी है, अब नज़र आ रही है, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
तो ये कितना है, 0 से 1 के दरमियान कुछ आ रहा है, ठीक है। तो मज़ीद हम इसको करते हैं, अब वो और छोटी आ गई तो इसलिए विजिबल और भी नहीं होगी वो, ठीक है, और इससे आगे जा रही होगी ये लाइन। अब ये आपके पास रूट आ गया, प्रोग्राम ब्रेक हो गया है, और अब आपके पास नीचे ग्राफ ही प्लॉट हो रहा है। वो वाला ग्राफ कहाँ गया आपके पास जो अभी लाइन्स हमने प्लॉट करवाई थी? ये पूरा फंक्शन प्लॉट हो गया, लेकिन हमारा फंक्शन कहाँ गया, हमारा जो लाइन्स थी वो कहाँ गई?
Yes sir.
सर वो बनी हुई है, बहुत छोटी बनी हुई है।
सर वो उधर है, उस साइड पे चली गई है।
क्लियर हो रही है?
जी।
जी।
Yes sir.
सही है, समझ में आ गया?
Yes sir.
Programme बिल्कुल सही बनाया हमने,
जी।
Yes sir.
जी।
लेकिन अब एक इशू है। इशू ये है कि यहाँ पे दो रूट्स आ रहे हैं। अभी मैंने दिया था इनिशियल गेस 10। अब let suppose, मुझे तो नहीं पता, मैं इनिशियल गेस या यूज़र इनिशियल गेस देता है, रूट यहाँ पे आ रहा है और दूसरा रूट कहाँ पे आ रहा है, दूसरा भी यहाँ पे आ रहा है, मतलब इसके दरमियान आ रहा है। एक माइनस में आ रहा है, -1.5 से -1 के इन बिटवीन आ रहा है, एक 2 से 2.5 के इन बिटवीन आ रहा है, सही है। Let suppose मैं इसको इनिशियल गेस देता हूँ 1, तो क्या होगा? अब प्रोग्राम आपका बन गया, अब आप कर रहे हैं स्ट्रेस टेस्ट, इसको कहते हैं स्ट्रेस टेस्टिंग, कि अब आप प्रोग्राम को हर एस्पेक्ट में चेक कर रहे हैं।
Initial guess 1, error क्या कह रहे हैं, हमने तो बिल्कुल सही प्लॉट किया था। ये अगेन उसमें error in Newton Raphson line 29 IJ दोबारा, तो अब क्यों एरर आ रहा है, वजह
सर वो स्टेप्स का मसला हो गया।
सर क्योंकि जो है वो हमने इनिशियल गैस जो लिया है वो चेंज हमने ले लिया है, पहले हमने 10 लिया था और हमने उससे छोटा ले लिया है, तो सर इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है।
देखें ए और बी, ठीक है, आई में मसला आ रहा है ना।
सर स्टेप्स का मसला हुआ।
आई की अगर हम लेंथ देखें, अगेन वही वाला काम करते हैं, length of I 2, length of J 0,
0।
इसका मतलब जे कंप्यूट ही नहीं कर रहा वो। अब जे क्यों नहीं कंप्यूट कर रहा, जे को तो कंप्यूट करना चाहिए था। वजह एफ ऑफ ए क्या है, एफ ऑफ ए मतलब पहले इनिशियल गैस पे फंक्शन की वैल्यू, इनिशियल गैस पे फंक्शन की वैल्यू है
माइनस
माइनस
-3.6, ठीक है, और आपके पास -3.6 से आप जा रहे हैं 0 तक, तो माइनस करवा के क्या कभी जा सकते हैं?
0 पर। No sir.
नहीं, ठीक है। तो उस टाइम आपके पास फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही थी, फंक्शन 0 से अबव था, अगर आपको याद हो,
हम्म।
जी जी सर,
0 एक्स
Yes sir,
5 पॉइंट तक।
axis से फंक्शन अबव था, 5 समथिंग नहीं आ रही थी, आप मेरी बात नहीं समझे।
5 समथिंग आ रही थी।
एफ ऑफ ए वो पॉजिटिव में बन रहा था,
हम्म।
Yes sir.
हम्म।
ठीक है, लेकिन अब क्योंकि मैंने 1 लिया तो अब 1 पर let suppose ये 1 है,
जी।
F of A negative
इस पर आपके पास जो एफ ऑफ ए बन रहा है वो नेगेटिव में बन रहा है 1 पर।
हम्म।
तो आपने क्या करना है, आपने ये चीज़ इसके कंडीशन में डालनी है कि इफ़ आपका जो एफ ऑफ ए है वो ग्रेटर देन 0 है
तो ये कंडीशन चलेगी।
तो ये कंडीशन चलेगी, ठीक है। कंडीशन क्या है,
एल्स।
ये वाली
सही है।
F of 8 minus 0.0
condition चलेगी। एल्स, एल्स में क्या होगा,
एल्स। सर ये पॉजिटिव हो जाएगा।
पॉजिटिव हो जाएगा 0.01।
सेम चीज़ होगी, वो यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा।
सही। एंड।
इसको कहते हैं स्ट्रेस टेस्टिंग अपने प्रोग्राम का, हर एस्पेक्ट में चेक करें।
अब चल जाएगा, ये एरर आएगा, डेफिनेटली एरर आएगा क्योंकि हमने
एंड कर दें।
एंड कर दें।
एंड नहीं किया। चलें अब चेक करते हैं, अगेन एरर, वजह अब क्या वजह हो सकती है बताएं। वही काम करें, लेंथ ऑफ I 0 और लेंथ ऑफ जे, इसका मतलब लेंथ ऑफ जे तो कंप्यूट हो रहा है, जे कंप्यूट हो रहा है, जे में वैल्यूज, नंबर ऑफ वैल्यूज हैं, आई कंप्यूट नहीं हो रहा।
आई
अगर आप ए देखें अपना, आई है कहाँ से कहाँ, आई की वैल्यू क्या है, आई की रेंज क्या है, ए से जाना है इनिशियल गैस से न्यू कंप्यूटेड वैल्यू पे, अब और वो भी नेगेटिव के स्टेप साइड से, ठीक है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
अब ये है हमारा ए और ये है हमारा, ये आपके पास ये आ गया, ये वाला ये आ गया, ये है आपका बी। मतलब क्या हम इससे इस पर नेगेटिव के स्टेप से जा सकते हैं?
नहीं नहीं,
तो फिर
ओ सर।
यहाँ पे भी कंडीशन लगेगी।
यहाँ पे भी कंडीशन लगेगी, तो क्या कंडीशन लगाएं,
माइनस हटा दें सर।
कंडीशन क्या लगेगी?
सर इसको इसी कंडीशन में पुट कर दें।
सर एक होगा सर माइनस हटा दें।
सर अगर बी की वैल्यू बड़ी है ए से।
आपके सामने ये चीज़ सॉल्व करने का मकसद ये कि आपको प्रोग्राम में से एरर निकालना आए, वरना बना बना प्रोग्राम भी आपको चला के दिखाया जा सकता था। पॉजिटिव होगा,
सही है।
Yes sir.
जी।
एल्स नेगेटिव होगा। अब चल जाएगा। अब क्या एरर दे रहा है? अभी कैलकुलेट नहीं किया,
Sir B greater than A होगा ना।
बी ग्रेटर देन ए होगा, क्या मतलब?
सर आप ए और बी की प्लेसेस चेंज करें, माइनस का साइन क्या लगा दिया?
जी बिल्कुल, यहाँ पे माइनस आना चाहिए था, या तो आप इधर चेंज कर लें या तो आप ऊपर कंडीशन चेंज कर लें, पॉजिटिव कर लें, ऐसे ही है।
हम्म।
Yes sir, B
definitely जब ए बड़ा होगा तो नेगेटिव के साथ ही आप
greater than.
अब देखते हैं, कुछ आया?
जी सर।
कहाँ पर है?
कुछ भी नहीं हो।
ये पुराना ग्राफ ओपन हो रहा है, कुछ नज़र आया आपको? फिगर वगैरह
Yes sir.
जी सर, ब्लू लाइन नजर आ रही है।
ब्लू लाइन नज़र आ रही है। फिर स्पेस प्रेस किया, अब ये क्या हो रहा है? अगेन स्पेस प्रेस किया, इसने फंक्शन की वैल्यू क्यों नहीं प्लॉट की जी, और एरर भी नहीं दिया।
बन रहा है कुछ।
ये रूट भी पुराना वाला दे रहा है, ये नया रूट तो है ही नहीं ये।
नो सर, ये नया रूट नहीं है, पुराना वाला ही रूट है।
नो सर, एक ही लाइन है।
नो सर, एक ही लाइन आ रही है।
एक आइटरेशन में तो दो लाइन आनी चाहिए,
जी।
Yes sir.
दूसरी लाइन क्यों नहीं आ रही? और लाइन आ क्या रही है? 1 हमने लिया। सबसे पहली बात ये लाइन L2 आ रही है क्योंकि ये वर्टिकल परपेंडिकुलर लाइन नहीं है, हॉरिजॉन्टली कुछ है, स्लोप वाइज Line है, तो ये L2 आ रहा है, L1 क्यों नहीं आ रहा?
Yes sir.
अच्छा चलें ये देखें कि L2 जब आ रहा है तो L2 कहाँ से शुरू हो रहा है? L2 की क्या वैल्यू थी? यहाँ से शुरू होना चाहिए f of a से, और कहाँ तक जाएगा?
-3.30
0 तक।
0 तक।
0 तक।
ऐसे ही हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट हुआ और 0 तक गया।
हम्म।
जी।
और x की कंडीशन क्या थी L2 में? L2 में x की कंडीशन क्या थी?
ए से स्टार्ट हो रहा है और बी तक जा रहा है।
अब इसमें a क्या चीज़ है? 1, और b क्या है? 3.225, यही है।
जी।
तो क्योंकि b बड़ा है तो आपने किस तरह जाना है, आपके पास ये वाली कमांड लगेगी, लेकिन अगले स्टेप में क्या हो रहा है, क्या इस चीज़ें सही हो रही हैं? ऐसे ही होता है newton raphson में,
यस सर, वैल्यू तो चेंज हो रही है।
ऐसा ही होता है। मैं अगर प्लॉट की बात ना करूं तो ऐसा ही होता है।
Yes sir.
x2 जो
ऐसे ही
Yes sir.
होता है वो x1 बन जाता
होता है।
इससे होता है।
है और फिर नया x2 generate होता है।
यस सर। फिर वो एक्स वन।
ग्राफ पे क्या असर पड़ रहा है? इशू ये है कि यहाँ से ये वाली लाइन तो आ गई, ठीक है, लेकिन L1 नहीं आया।
Yes sir.
अब L1 यहाँ से आना शुरू हो रहा है, तो ऐसी क्या वजह है कि इसके लिए L1 यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ नहीं हो रहा?
हम्म
ठीक है, मतलब आपका प्रोग्राम बिल्कुल सही चल रहा है, आप उसी रूट पर आएंगे क्योंकि आप उसी स्टेप को फॉलो कर रहे हैं।
हम्म
ये जो स्टेप चल रहा था हमारा पिछला वाला स्टेप है, ठीक है, आप उसी रूट पे आए हैं।
हम्म
आपने इनिशियल गेस चेंज किया, इसका मतलब ये नहीं कि आपका रूट चेंज हो जाएगा। अभी इशू ये आ रहा है कि आपके पास L1 print नहीं हो रहा, मतलब डिस्प्ले नहीं हो रहा ग्राफ पे। वजह
हम्म।
देखिए, इनिशियल गेस चेंज करेगा मतलब ये नहीं है कि आपका हमेशा रूट भी चेंज हो जाएगा। प्रोग्राम काम बिल्कुल सही कर रहा है लेकिन L1 display नहीं कर रहा पहले वाले के लिए। क्यों?
क्योंकि जीरो से स्टार्ट करा हुआ हमने।
क्योंकि आपके पास 0 से आपने FA तक आप गए हैं और FA क्या है?
हम्म
नेगेटिव,
हम्म
जी।
ठीक है, तो क्या होना चाहिए यहाँ पर?
स्टेप साइज पॉजिटिव है।
पॉजिटिव के स्टेप साइज में जाएगा ही नहीं, और क्योंकि पॉजिटिव के Step size पे जाएगा नहीं तो यहाँ पे ये वाला वेक्टर भी जनरेट नहीं हुआ क्योंकि इसकी लेंथ क्या है?
Yes sir.
0,
क्यू है।
क्यू पर बेस कर रही है।
Length of Q.
ठीक है, तो इसकी लेंथ भी 0 है, इसकी लेंथ भी 0, इसलिए एरर भी नहीं आ रहा। समझ में आ रही है बात? और इसलिए प्लॉट भी नहीं हो रहा,
यस।
जी सर।
ठीक है।
सर if else की कंडीशन लगाएंगे
If else condition क्या लगा? If else condition
कि जब वो 0 से स्टार्ट हो तो उसमें मतलब -0.01 तक के उसमें डिक्रीमेंट कराएंगे, माइनस की साइन लगाएंगे 0.01 के साथ।
कंडीशन क्या लगेगी और कहाँ लगेगी ये बताएं।
क्यू और पी से पहले लाइन 1 के बाद
लाइन 1 के बाद क्या कंडीशन लगेगी?
If Q.
क्यों? मसला हो ये रहा था कि आपके पास जो एफ ऑफ ए है वो नेगेटिव में था, और जब एफ ऑफ ए नेगेटिव में होगा तो ये वाला वेक्टर कभी जनरेट हो ही नहीं सकता इस स्टेप साइज के साथ। तो क्योंकि ये वेक्टर जनरेट नहीं होता, इसकी लेंथ 0 थी तो इसकी भी लेंथ 0 थी,
जी
तो अब हमने रेंज को वेरी करना है F of ए की पोलैरिटीज़ के रिस्पेक्ट से।
F of A के रेस्पेक्ट से।
तो पोलैरिटी किस तरह जज करेंगे एफ ऑफ ए की? ज़ीरो से कंपेयर करवा के,
तो 0 से एफ ऑफ ए अगर बड़ा हो तो फिर
Sir f of a less than 0।
ग्रेटर देन ज़ीरो क्या होना चाहिए?
ये वाली तो ये वाली कंडीशन।
तो पॉजिटिव स्टेप साइज के साथ चलेंगे।
ऐसे ही है या गलत कर रहा हूँ?
जी
सर सेम रहेगा ना क्यू तो अगर?
सेम रहेगा क्योंकि एफ ऑफ ए बड़ा है।
यस सर, एल्स में फिर नेगेटिव आ जाएगा।
पॉजिटिव आएगा सर। पी वाली चीज भी तो आएगी ना क्यू के साथ ऊपर।
हम्म।
पी तो पोलैरिटी पे स्टेप साइज पे डिपेंड ही नहीं कर रहा ना, पी ने तो बस क्यू के लेंथ के जितना वेक्टर बना देना ए से मल्टीप्लाई करते हुए। अब अगर आप प्रोग्राम में देखें कि ये कंडीशन यहाँ पे भी लग रही है और सेम कंडीशन यहाँ पे भी लग रही है, तो क्या ये प्रोग्रामिंग के रिस्पेक्ट से एफिशिएंट वे है for writing
जी सर।
No sir.
a code? एक ही कंडीशन दो दफ़ा आप लगा रहे हैं तो क्या एफिशिएंट वे होना चाहिए कि एक कंडीशन जब लग रही है तो दो दफ़ा ना लगे?
नो। एक ही दफा लगा, एक ही दफा लगा।
किस तरह होगा ये?
सर जे को भी उसी ब्लॉक में डाल देंगे,
Yes sir.
जे को भी उसी ब्लॉक में डाल देंगे। सही है,
Yes sir. Q को इस ब्लॉक में डालना।
सही है,
Yes sir.
जी सर।
क्लियर है। अब चलेगा प्रोग्राम बिल्कुल सही
यस सर।
सर।
जी। अब बताएं कितनी लाइन नज़र आ रही है?
एक।
दो लाइन सर, दो नजर।
दो लाइन्स आ रही है, line And, ठीक है,
Two lines.
ब्लू और रेड,
ग्रीन,
ग्रीन।
पर्पल भी आ गया।
पर्पल आ गई।
दोनों चीज़ें नज़र आ रही हैं आपको,
Yes sir.
Yes sir.
MATLAB और ग्राफ।
Yes sir.
Sir.
Green आ गई।
ब्लू है।
एक ग्रीन भी है।
ग्राफ नहीं आ रहा, फंक्शन क्यों नहीं आ रहा? फंक्शन की क्या वजह है कि वो नहीं आ रहा? एक रेड वन
सर ये फर्स्ट टेंजेंट पे एक और लाइन आ रही है छोटी सी।
हम्म।
ये रेड वाली लाइन क्या चीज़ शो कर रही है? फंक्शन यहाँ प्लॉट करवा रहे हैं हम। ऊपर सारा काम हो गया, लूप से बाहर निकल गए हम पॉज करवा के। अब अगर n की वैल्यू 51 से कम है तब ये सारे काम प्लॉट हो गए, सब कुछ होगा। और ऑब्वियसली हमारे पास n क्या है, 5 है, 51 से कम है, तो कंडीशन ट्रू होगी। इनसाइड आएगा a1, a1 क्या है, is greater than b, if a1 is greater than b,
ए है।
a1 a है। हमने इसकी वैल्यू क्योंकि a modify हो रहा था इसलिए हमने इसको इसलिए यहाँ पे सेव करवा दिया था, ओवरराइट ना होता था।
सही है।
Yes sir.
a1 b से बड़ा, b क्या है, b finally root होगा आपके पास। तो अगर a1 b से बड़ा है तो i, अब क्या करें, a1 क्या है ये,
सही है।
1.
1
b क्या है,
2.2221।
सही है। तो क्या ये कंडीशन ट्रू होगी?
No sir.
तो कौन सी क्या चीज़ होगा, आई का वेक्टर क्या बन जाएगा,
नहीं, एल्स में जाएगा।
एल्स चलेगा।
एल्स चलेगा। और a1 की वैल्यू क्या होगी, 1, 1 से ये कहाँ पे जाना है इसने, b
1 है। B minus A.
Minus A.
Minus, क्योंकि एक रेंज डिफाइन करी है हमने यहाँ पे, एक रेंज डिफाइन,
2.21 minus.
1.2
Yes sir.
b minus 1, तो ये क्या कहाँ तक चलेगा, 2.211 minus 1, तो क्या बन जाएगा
1 point 1 point 1 point
0।
1.211। 1 से स्टार्ट होगा और 1.211 तक चलेगा।
1.2114.
तो वो बिल्कुल बेचारा सही चल रहा है। वो जो छोटी सी रेड की लाइन नज़र आ रही है, फंक्शन आपने सही तरह इसको रेंज डिफाइन नहीं किया तभी वो इस तरह हो रहा है। आपने रेंज सही डिफाइन करना है। तो रेंज जब भी मैंने पहले भी इसको आपको लेफ्ट में समझाया था कि ये चीज़ आपकी जो डिफाइन करती है कि रेंज कहाँ से कहाँ तक आपने प्लॉट में डिस्प्ले करवाना है। तो क्या होना चाहिए था ये कि A1 से अगर आप शुरू कर रहे हैं प्लॉट करवाना और B जो है वो A1 से बड़ा है, मतलब रूट आगे आ रहा है, राइट साइड पे आ रहा है,
Yes sir.
और आपने रूट को अपने फंक्शन में दिखाना है, तो आपको दूसरा जो एंड लिमिट है वो कहाँ पे सेट करना होगा, रूट के बाद। इतनी बात समझ में आ रही है? आपको रूट फंक्शन के अंदर प्लॉट हुआ हुआ चाहिए। तो एक तो स्टार्ट पॉइंट आपका ये हो गया प्लॉटिंग का, एंड पॉइंट रूट के बाद होना चाहिए अगर आपका रूट A1 से बड़ा है तो, मतलब राइट साइड पे है। इतना समझ में आ रहा है?
जी सर।
ठीक है। तो अगर आपका रूट बड़ा है A1 से, इसका मतलब ये कंडीशन फॉल्स है, तो आपने दूसरा एंड लिमिट क्या सेट करना होगा, +1,
B plus A1.
कि A1 से शुरू हो और प्लॉट करवाते हुए जाए B तक, और B1 से आगे मजीद जाए A1 plus कर, मतलब ये 2.21 भी आएगा इसमें फंक्शन में, और ये कहाँ तक जाएगा,
3.21।
3.21 तक पूरा प्लॉट करेगा, उसमें आपको रूट भी मिल जाएगा।
हम्म।
हम्म।
क्लियर है? अब इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं इसके लिए कि अगर A1 बड़ा हो तो क्या होगा, A1 से स्टार्ट होगा, B छोटा है,
Yes sir. हम्म।
A1 बड़ा है, इसका मतलब A1 right side पे आ रहा है और रूट आपका लेफ्ट साइड पे। इस बात का ख्याल रखें आप लोग। समझ में आ रही मेरी बात कि अगर एक ग्राफ है,
Yes sir.
ठीक है, इसमें B यहाँ पे आ रहा है, let suppose, और इसको एनोटेट करते हैं, let suppose ये B है, रूट है, और अब A1 बड़ा है B से, इसका मतलब A1 यहाँ पे कहीं है राइट साइड पर।
हम्म।
अगर आपने इस B को उस पूरे फंक्शन के रेंज में प्लॉट करवाना है तो सेकंड, ये तो स्टार्ट पॉइंट है ऐसे, एंड पॉइंट आपको इस तरफ कहीं चाहिए, तभी फंक्शन जो है वो इसमें से गुजरते हुए जाएगा
Yes sir. हम्म।
कुछ, ठीक है। एंड पॉइंट आपको B से कम चाहिए, तो आपने B में से क्या कर दिया,
हम्म। ये मैंने A1 कर दिया।
B minus A1 कर दिया।
सही।
क्लियर हो रही है? और अगर ये इस कंडीशन के लिए है, और ये मैं आपको बात पहले बता रहा था कि अगर आपके पास कंडीशन ये वाली हो, एल्स वाली हो, तो आपके पास इसका मतलब A1 छोटा है B से, इसका मतलब A1 यहाँ पे आ रहा होगा कहीं पे, B तो बीच में,
Yes sir. हम्म। हम्म। यहाँ पे होगा तो आगे जाना है।
ये स्टार्ट पॉइंट होगा, एंड पॉइंट आपका B से राइट साइड पे होगा, आपने इसको प्लस करवा दिया,
एंड आगे जाना है हमारे, आगे होना चाहिए, प्लस करा देंगे। सही है।
सिंपल सी बात है, ठीक है। इतनी इतनी मुश्किल क्यों लगती है प्लॉटिंग?
ओके।
प्रैक्टिस नहीं है, करते ही नहीं हो,
सर इन्हीं चीज़ों की वजह से।
प्रैक्टिस तो होगा ना। मैंने अभी आप लोगों के सामने सारे एरर निकाले,
Yes sir.
Sir आप जब तो सर हैं।
Yes sir.
ऐसी बात नहीं होती, मैं भी प्रैक्टिस करके ही आ गया हूँ ना।
Yes sir.
दोनों विंडो आ गई सामने,
Yes sir.
बन गया function red line से।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
जी।
Yes sir.
अब एक और चीज़ करके देखते हैं। तमाम स्ट्रेस टेस्ट का मतलब होता है हर तरह से आप चला के देख लेना।
Yes sir.
तो इसका मतलब है कि अब हम कुछ नेगेटिव में कर लेते हैं,
Yes sir.
बल्कि एक काम करते हैं, पहला वाले ही चलाते हैं, और पहले हमने दिया था 10, क्या पहले वाले में तो गलती नहीं हो गई हमारी मॉडिफिकेशन से?
Yes sir.
पहले 10 ही दिया था,
Yes sir.
Sir.
सही चल रहा है। वो काफ़ी छोटा हो गया तो इसलिए नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा इनलार्ज करके देखें,
Yes sir, okay. Yes sir. ज़ूम करेंगे तो सही है।
सही है।
यस सर, सही है बिल्कुल।
अब मैंने लास्ट टाइम इनिशियल गैस यहाँ पे डाला था, अब एक काम करते हैं, इनिशियल गैस यहाँ डालने पर भी वो इसी रूट को फाइंड कर रहा है, इस रूट पे नहीं आ रहा।
माइनस में डाल।
अब एक काम करते हैं, हमें ये रूट चाहिए, इनिशियल गैस हम डालते हैं
सही है। नेगेटिव में
नेगेटिव में। नेगेटिव में हम क्या डालें, कुछ भी डाल सकते हैं, बस रूट से छोटा हो तब जाके वो नेगेटिव दूसरी रूट मिलेगी।
-6, -6।
तो -4 -5 डाल देते हैं, -5,
Okay sir.
ठीक है। तो अब हमने -5 इनिशियल गैस दिया इनपुट, और -5 देने के बाद अभी तक तो सही चल रहा है।
सही है।
नेक्स्ट iteration
सही है। सही है। सही है।
प्रोग्राम सही चल गया, आखिर में फंक्शन प्लॉट नहीं हुआ। अब दोबारा आ जाते हैं अपने प्रोग्राम पे, क्यों प्लॉट नहीं हुआ। देखिए टेबल प्रिंट कराने का फ़ायदा यही होता है कि टेबल में तमाम वैल्यूज़ हैं। अब आप देख सकते हैं वैल्यू तो आ गई, -1.24 पर आपका रूट बन रहा है।
सही।
तो अगर हम यही आपका ग्राफ देखें तो जूम करके, तो सही रूट आ रहा है या नहीं आ रहा?
यस सर, रूट तो सही आ रहा है।
-1.24 पे ही आ रहा है, ठीक है। तो रूट तो सही फाइंड करा, लेकिन फंक्शन की वैल्यू प्रिंट नहीं करा। अच्छा, फंक्शन की वैल्यू अगेन वही a1 क्या लिया था हमने, a1
-5।
-5 लिया था।
-5।
अब -5 b से, b क्या है, b आखिर में क्या है, -1.24, hence root is
Yes.
Yes
Yes sir.
-1.24।
sir, दोनों नेगेटिव है,
तो b क्या है, कौन सी कंडीशन ट्रू होगी, ये वाली, a1 क्या है, -5, तो
Yes sir, ये तो सही है, तो छोटा है ना ये।
जी।
ये वाली कंडीशन होगी फॉल्स,
ये फॉल्स होगी।
नीचे
ये वाली कंडीशन एल्स वाली कंडीशन ट्रू है क्योंकि -5 छोटा है b से, रूट से।
ट्रू हो जाएगी।
तो यहाँ पे क्या होगा, -5,
-5
-5।
और ये कहाँ तक चलेगा, -5,
minus -6 point something तक।
-1।
ये है ना, ये आपके पास रूट है।
यस, 6.24।
तो matlab में कंप्यूट कर लेते हैं,
Yes sir, 6.24।
6
-1.24 आपके पास b है, और प्लस का, प्लस क्या करवाना है आप इसमें, माइनस का 5,
-5, -5 होगा ना?
माइनस हो जाएगा
-6.24।
4।
4.
तो -6.24, इसका मतलब आपकी रेंज शुरू हो रही है -5 से और आप जाएंगे -6 तक। किस तरह जा रहे हैं आप? पॉजिटिव के स्टेप से जा रहे हैं। तो क्या ये पॉसिबल है?
No sir.
नहीं पॉसिबल है, आप पॉजिटिव के स्टेप से नहीं जा सकते। अब क्या करें, अब क्या करें?
यहाँ पे भी कंडीशन लगा,
अब इतना तो आप लोग बताएं,
कंडीशन लगाई।
एब्सोल्यूट कर दें सर,
एब्सोल्यूट किसको करें?
B plus A1 को।
B plus A1 को,
Yes sir. Sir ये नेगेटिव आ रही है ना वैल्यू,
जी, B plus A1 को करें या सिर्फ A1 को करें?
खाली A1 ही कर दे सर,
या A1
A1 ही कर दे।
A1 को करें, A1 की वजह से मसला हो रहा है, ठीक है। अगर A1 absolute हो जाए तो क्या होगा आपके पास?
+5 हो जाएगा सर,
ये चीज़
हो जाएगा सर,
-1.24 +5 plus.
क्या हो जाएगी?
4.24 plus हो जाएगा
5 हो जाएगा, प्लस हो गया।
ये हो जाएगा।
Sir,
Yes sir.
तो क्या अब इस रेंज पे ये वैल्यू प्लॉट हो जाएगी -5 से लेकर +3.76 तक,
4.6 हो जाएगा। Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो हम इसको एब्सोल्यूट लगा लेते हैं। अब यहाँ पे भी लगा लेते हैं क्योंकि इधर भी हो सकता है कभी ना कभी मसला आ जाए।
Yes sir.
क्या पता सर।
क्लियर है? हो गया प्लॉट।
यस सर, हो गया plot.
Yes.
हम्म।
Yes sir.
तो Hopefully आप लोगों को दूसरी बार समझाने पे प्लॉटिंग समझ में आई होगी।
Sir.
Yes sir. Yes.